हेलो friend, welcome back to my cooking blog. तो फ्रेंड, आज मैं बना रही हूँ बहुत दिन बाद Veg Manchurian. मुझे काफ़ी दिन से मन कर रहा था, पूरे एक साल पर मैं बनाई हूँ, लेकिन ये बहुत टेस्टी बन करके तैयार हुआ था। बहुत इतना टेस्टी बना था कि मुझे लगा कि अच्छा लगा कि नहीं सबको, लेकिन एक दो पीस ही मेरे लिए बचा था, सारा ख़त्म हो गया था, इतना सबको अच्छा लगा था। तो चलिए हम बता देते हैं सब्जी क्या क्या लिए हैं। तो यहाँ पर एक छोटा साइज का प्याज, एक छोटा साइज का शिमला मिर्च, दोनों को मैं छोटा छोटा बारीक चॉप कर ली हूँ। और एक गाजर मैं लेकर के इसको मैं कद्दूकस कर ली हूँ। और एक कटोरी में यहाँ पर पत्ता गोभी को कद्दूकस कर ली हूँ। पत्ता गोभी और गाजर को मैं कद्दूकस कर ली थी और बाकी प्याज और कैप्सिकम को मैं बारीक चॉप कर ली थी। थोड़ा सा हम इसमें एक चम्मच डाल दी है नमक, और नमक डाल करके इसको हम मिक्स कर देंगे। मिक्स करके इसको एक जगह इकट्ठा करके एक मिनट के लिए इस तरह से हम प्लेट से दबा करके छोड़ देंगे, ताकि इसका नमक से जो पानी होगा सारा निकल जाएगा, ताकि जब हम manchurian बनाए तो उसमें पानी ना हमें आए। तो यहाँ पर देखिए एक मिनट के बाद इसको हम हाथ से ही निचोड़ करके निकाल ले रहे हैं। आप चाहें तो कोई सा भी कॉटन क्लॉथ लेकर के उसमें दबा करके निकाल सकते हैं। मैं यहाँ पर अच्छे से हैंड वॉश कर ली थी, उसके बाद मैं हाथ से दबा करके निकाल ले रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही आसानी तरह से निकल गया। आप चाहें तो कॉटन क्लॉथ में निकाल सकते हैं, और आप चाहें तो पानी ना जब आप सॉस बनाते हैं उस टाइम पर डाल सकते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच के जितना कद्दूकस किया हुआ अदरक, और एक मैं हरी मिर्च को इस तरह से चॉप कर ली थी वो डाल दूंगी। कुछ मैं यहाँ पर ले ली हूँ हरे वाला प्याज का पत्ता होता है वो, और मैं थोड़ा सा डाली यहाँ पर कैप्सिकम येलो वाला, उसको भी डाल करके इसको हम मिक्स कर देते हैं। और ये मिक्स हो गया। अब हम इसमें डाल देंगे चार से पाँच दाना मैंने ना क्या किया था, काली मिर्च को दरदरा इस तरह से कूट ली थी। इस तरह से डालिएगा ना बहुत अच्छा इसका फ्लेवर आता है। तो इसको हम मिक्स कर देते हैं। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ कॉर्न फ्लोर और ये मैदा मिक्स करके मैं रख दी थी। एक चम्मच कॉर्न फ्लोर था, एक चम्मच मैदा था। इसको हम धीरे धीरे करके डाल रहे हैं और इसको मिक्स करते जाएंगे। और आपको आगे मैं बताती हूँ इसको किस तरह से बनाना है। फ्रेंड बहुत अच्छा बना था कि नहीं मानिएगा, इतना टेस्टी बन करके तैयार हुआ था। यहाँ पर मैं अब बॉल्स बना करके देख रही हूँ। अगर बॉल इस तरह से आपको दबाने से नहीं बन रहा है तो आप इसमें एक दो चम्मच और मैदा डाल दीजिएगा। कॉर्न फ्लोर की जगह मैदा डालिएगा तो बहुत अच्छा से बाइंडिंग होगा। मेरा इस तरह से हो जा रहा था इसलिए मैं ज़्यादा नहीं डाली हूँ। अगर आपका नहीं हो रहा है, बॉल नहीं बन रहा है, तो आप एक दो चम्मच मैदा और डाल दीजिए तो बन जाएगा। उसके बाद मैं देखिए सारा बना ली हूँ। थोड़ा सा मैं यहाँ पर कॉर्नफ्लोर छिड़क दे रही हूँ, इससे बहुत ही क्रिस्पी बनता है जो manchurian बनेगा वो। इस तरह से देखिए। अब हम यहाँ पर एक कढ़ाई में तेल पहले से बैठा लिए हैं, तेल को गर्म कर लिए थे। अब हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और जितना एक बार में आएगा मैं डाल दी हूँ। और इसको थोड़ा सा मैं इस तरह से हिला दे रही हूँ। इसको आपको चलाने के अलग से कलछी वगैरह लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगा। इस तरह से हिला दीजिएगा ना तो अपने आप पूरा ऊपर तक ऑयल आ जाएगा। तो मैं सारा डाल दी हूँ, एक ही बैच में सारा आ गया था फ्रेंड।
और थोड़ा सा इसको मैं हिला डोला दे रही हूँ ताकि ऊपर तक इसका ऑयल आ जाए। फ्लेम को मीडियम ही रखिएगा, ज़्यादा हाई रखिएगा ना तो ऊपर से तो बहुत जल्दी इसमें कलर आ जाएगा, लेकिन अंदर से कच्चा रहेगा। अब मैं सॉस बनाऊँगी तो दूसरे साइड में manchurian बॉल को जो डाली हूँ ना उसको कर दी हूँ और इस साइड में हम सॉस बना लेते हैं। तो एक पैन बैठाएँगे। यहाँ पर देखिए इसको भी आपको छोड़ना नहीं है, चलाते रहना है, बीच बीच में मतलब हिलाते रहना है। मैं यहाँ पर झारा नहीं लगा रही हूँ, हाथ से इस तरह से हिला डुला दे रही हूँ ताकि ये जले नहीं और ऊपर तक ये अच्छी तरह से सीख जाए। यहाँ पर मैं सॉस के लिए एक चम्मच तेल डाली हूँ और चार से पाँच मैं यहाँ पर लहसुन का कली चॉप कर ली थी, उसको मैं डाल दे रही हूँ। लहसुन बहुत इंपॉर्टेंट है manchurian में, डालिएगा। और मैं एक छोटा साइज़ का प्याज, बिल्कुल स्मॉल साइज़ का प्याज मैं चॉप कर ली थी, उसको मैं डाल दे रही हूँ इसमें। और तेज़ आंच पर आपको सॉस बनाते टाइम आँच को तेज़ कर लेना है, प्याज को तेज़ आंच पर भून लीजिए। थोड़ा सा मैं यहाँ पर कैप्सिकम भी डाल रही हूँ, शिमला मिर्च, येलो वाला है शिमला मिर्च है, इसको भी हम हाई फ्लेम पे ही एक दो बार चला लेंगे। ज़्यादा इसको भूनने की ज़रूरत नहीं है, बस हाई फ्लेम पर एक दो बार चला लीजिएगा। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ हरे वाला प्याज का पत्ता और उधर मैं फ्लेम को भी लो कर दी हूँ। सॉस बना लूँगी, जिसके लिए मैं एक चम्मच विनीगर ले रही हूँ। ये यहाँ पर मेजरमेंट को आप ध्यान रखिएगा, तभी आपका manchurian अच्छा बनेगा। एक चम्मच मैं रेड चिली सॉस ली हूँ और एक चम्मच सोया सॉस ली हूँ। और आपको इससे डबल क्वान्टिटी में आपको लेना है टमाटो केचप। यहाँ पर देखिए टमाटो सॉस में डबल ली हूँ, बाकी एक चम्मच ली थी बाकी टमाटो सॉस में डबल ली हूँ। आप चाहे थोड़ा बहुत शुगर भी इसमें डाल सकते हैं, मैं यहाँ पर टमाटो सॉस से काम चला ले रही हूँ। और अब हम एक कटोरी में ले लिए हैं एक चम्मच कॉर्नफ्लोर और दो चम्मच के जितना अंदाज में पानी डाल रही हूँ। इसको हम मिक्स कर लेंगे, ये हमारा कॉर्नफ्लोर वाटर तैयार हो गया। अब इसको manchurian को हम बिल्कुल धीमे आंच पर छोड़ दिए हैं। इसको एक दो बार चला लेते हैं और जो कॉर्नफ्लोर का वाटर बनाई थी उसको मैं डाल दूँगी। इसको चला लेती हूँ। और प्लीज़ फ्रेंड प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, लोगों में शेयर कीजिएगा, मुझे सपोर्ट कीजिए फ्रेंड, प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। यूट्यूब चैनल पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक पेज पर देख रहे होंगे तो फॉलो कीजिएगा, कमेंट्स करके जरूर बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अब यहाँ पर जो सॉस बना करके तीनों रखी थी ना, वो मैं डाल दे रही हूँ। थोड़ा सा मैं पानी डाली हूँ और यहाँ पर इसको भी बीच बीच में झारा में लगा ले रही हूँ। यहाँ पर देखिए सॉस भी बिल्कुल तैयार हो गया है। फ्लेम को भी मैं हाई कर दी हूँ। कॉर्नफ्लोर डालने से थोड़ा सा थिक हो जाता है सॉस का ग्रेवी जो है वो। मैं यहाँ पर आज ड्राई बना रही हूँ कि हल्का सा लटपट बना रही हूँ। आपको ज़्यादा ग्रेवी वाला चाहिए, यानी कि आपको चावल के साथ खाना है, थोड़ा ग्रेवी वाला बनाएगा। यहाँ पर देखिए manchurian भी हमारा बॉल तैयार हो गया। इसको मैं निकाल करके सॉस भी तैयार हो गई है, गर्मा गर्म डाल दूंगी। अगर आप पहले से बॉल्स बना करके तैयार कर लिए हैं तो आप जब सॉस में डाल रहे हैं थोड़ा सा एक बार और आप फ्राई कर लीजिएगा तो क्रिस्पी हो जाएगा। तो इस तरह से बनाएगा, बहुत क्रिस्पी बनता है फ्रेंड। और यहाँ पर मैं अब गैस को बंद कर दूंगी। ऊपर से थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ हरा पत्ता प्याज वाला, मिक्स कर दूंगी। और सच में यकीन नहीं मानेगा, बहुत टेस्टी बन करके तैयार हुआ था। इस तरह से मैं बनाई थी और काफ़ी दिन बनाई थी, पूरे एक साल बाद मैं बनाई थी। यहाँ पर देख सकते हैं खाने के लिए तैयार हो गया। ऊपर से हरा पत्ता डाल दिए हैं प्याज का।
बहुत मस्त तैयार हुआ था। और मैं manchurian के बाद और भी कुछ कुछ बनाई थी। मेरा प्याज कटा हुआ थोड़ा सा बच गया था तो मैंने उसका पकौड़ा भी बनाई थी। तो यहाँ पहले manchurian हम लोग ख़त्म कर लिए हैं, फिर प्याज का पकौड़ा बना रही थी। तो यहाँ पर मैं एक कप बेसन ली थी, दो चम्मच चावल के आटा, थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटा चम्मच अजवाइन, एक छोटा चम्मच कलौंजी। और यहाँ पर एक मसाला बनाऊँगी जिसमें एक छोटा चम्मच है जीरा, चार से पाँच दाना काली मिर्च, एक छोटा चम्मच है यहाँ पर सौंफ, एक छोटा चम्मच धनिया का बीज। इसको हम हल्का सा ड्राई रोस्ट करेंगे, ज़्यादा नहीं, बस खाली मॉइस्चर निकालना है। इसको हम इस तरह से कूट लेंगे और ये मसाला बहुत ही टेस्टी बनता है, इसमें हम डाल देंगे। तो यहाँ पर जो बच गया था ना हमारा प्याज का पत्ता कटा हुआ, उसी का बना रही हूँ। थोड़ा सा मैं कद्दूकस किया हुआ यहाँ पर अदरक और लहसुन डाल रही हूँ और मिर्च भी डाली हूँ हरी वाली। जितना तीखा खाते हैं उस हिसाब से डाल सकते हैं। और थोड़ा सा इसमें पानी डाल करके हमें मिक्स कर लेना है, ज़्यादा इसको आपको पतला नहीं करना है। स्टार्टिंग में इसको हम मिक्स कर लेते हैं। और अब आपको थोड़ी देर के लिए एक से दो मिनट के इसको फूलने के लिए छोड़ दीजिए। और जब भी आप प्याज का, हरे प्याज का बना रहे हैं पकौड़ा, थोड़ा सा आप आलू डाल दीजिए। इस तरह से मैं चॉप करके धो करके इस तरह से डाल दे रही हूँ, बहुत अच्छा लगता है इसका टेस्ट। इसमें आलू भी थोड़ा सा मैं डाली हूँ और ये जो प्याज हमारा पत्ता वाला था उसको डाल देती हूँ। इसको हम मिक्स कर लेते हैं। और आप मिक्स करने के बाद नमक वगैरह टेस्ट कर लीजिएगा। मैं बनाई थी, थोड़ा नमक कम हो गया था। और हम यहाँ पर सरसों तेल में फ्राई कर रहे हैं। फ्रेंड, मैं manchurian बनाई थी तो रिफाइंड ऑयल में किया था और ये सरसों तेल में कर रही हूँ पकौड़ा। सरसों तेल में बहुत अच्छा मुझे लगता है टेस्ट। थोड़ा सा मैं तेल कम ही डाली हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं फ्लेम को मीडियम कर रखी हूँ और इसको मैं डाल करके थोड़ी देर के, थोड़ी देर के लिए छोड़ दी थी। इसको हम पलट लेते हैं। यहाँ पर देखिए बहुत अच्छा कलर आ गया है। तो आपको मीडियम फ्लेम में ही फ्राई करना है। और ये हमारी गर्मा गर्म प्याज का, हरे प्याज का पत्ते का पकौड़ा बन करके तैयार हुआ है। मेरे को तो चावल के साथ इस तरह से काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। ऐसे भी आप चाय के साथ खा सकते हैं। मैं ये शाम में बनाई थी। तो यहाँ पर देखिए प्याज वाला पकौड़ा हमारा तैयार हो गया। आप इसके साथ धनिया पुदीने के चटनी के साथ खा सकते हैं, टमाटो केचप के साथ खा सकते हैं। अब मेरा रात का एक ब्लॉग है तो मैं थोड़ा सा रिकॉर्ड कर ली थी। ये पूर्णिमा, शरद पूर्णिमा के दिन मैं खीर बनाई थी तो मैं डेढ़ लीटर यहाँ पर दूध डाल दी थी और सौ ग्राम के करीब मैं चावल इसमें धो करके डाली हूँ। इसको बॉयल हो गया है। मैं छोटा छोटा और वीडियो बना ली थी, इसके साथ मैं ऐड कर दी हूँ। आप लोग के साथ शेयर करने का मन किया इसीलिए। और ढक करके मैं इसको तब तक पकाई हूँ जब तक कि इसका चावल गल ना जाए। ऐसे तो राजभोग चावल से बनाएगा खीर तो बहुत अच्छा बनता है। यहाँ पर देखिए चावल गल गई है, जितना हमारा चावल था उतना ही मैं खीर में यहाँ चीनी डाल रही हूँ। तो जब चावल गल जाए तो लास्ट में आप चीनी डालिए। तो जितना आप जिस बर्तन से नाप करके लिए हैं चावल, उसी बर्तन से आप नाप कर लीजिएगा चीनी। उसके बाद में यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट डाल रहे हैं, अपने पसंद के कोई सा भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर काजू, किशमिश, बादाम डाली हूँ। उसे तो बच्चे नहीं खाते, उन लोग छाट छाट करके फेंक देते हैं। एक बच्चे को काजू पसंद है, एक को किशमिश पसंद है, एक के बादाम, हम लोग को बादाम भी अच्छा लगता है। तो मैं सारे मिक्स करके डाल दे रही हूँ आज। इसको हम मिक्स कर देते हैं।
और लास्ट में आप क्या करिएगा फ्रेंड, एक से दो चम्मच आप इसमें मिल्क पाउडर डाल दीजिए, इससे थोड़ा ठीक हो जाता है। खीर का टेस्ट बहुत अच्छा आता है अगर आप मिल्क पाउडर डालिएगा तो। और इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालिएगा, बहुत अच्छा खीर बनता है। पानी वाला खीर उतना अच्छा नहीं लगता है, दूध में ही खीर बनाइएगा। लास्ट में चार से पाँच दाना मैं यहाँ पर इलायची दाना को कूट ली थी, उसको भी डाल दे रही हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं अभी थोड़ा पतला लग रहा था, लेकिन बाद में ठंडा हुआ था तो बहुत ही ये गाढ़ा हो गया। यहाँ पर देख सकते हैं मैं दूसरे दिन आपको दिखा रही हूँ। रात के रात भर मैं यहाँ पर चांद के पास छोड़ दी थी खुले में, मैं सुबह दिखा रही हूँ कितना अच्छा से ठीक हो गया, यहाँ पर देख सकते हैं। तो I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, लोगों में शेयर कीजिएगा और चैनल पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।